तो हम लोग बात करेंगे अब टाइप्स ऑफ edema फ्लूइड के बारे में। तो edema फ्लूइड जो हो सकता है दो तरीके के पहले तो हो सकते हैं, ठीक है, एक इन्फ्लेमेटरी प्रोसेसेस के कारण, एक नॉन इन्फ्लेमेटरी प्रोसेसेस के कारण। अब जो इन्फ्लेमेटरी प्रोसेसेस के कारण जो होता है उसको exudate कहते हैं, क्योंकि उसमें इन्फ्लेमेशन के कारण जो है वो निकल के बाहर आ जाता है, जो edema फ्लूइड है वो बाहर निकल के आ जाता है, ठीक है ना, इन्फ्लेमेटरी साइट पे वो निकल के आ जाता है क्योंकि उसको रिपेयर करना होता है, ठीक है ना। और जो transudate है वो जो, अ, ऑस्मोसिस ऑस्मोसिस के थ्रू ये बाहर की तरफ जाता है, क्योंकि उसमें क्या होता है कि हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर जो है इंक्रीज हो जाता है और ऑन्कोटिक प्रेशर कम हो जाता है। तो इसके डिफरेंस जो transudate और exudate के बीच में डिफरेंस जो होता है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और पूछा जाता है हर जगह, ठीक है ना। तो transudate कहाँ मेनली देखा जाता है, जो कंजेस्टिव हार्ट फेलियर हो गया किसी बंदे को, किसी बंदे को नेफ्रोटिक सिंड्रोम हो गया, किसी बंदे को सिरोसिस हो गया, तो इस सब चक-, कारणों से वहाँ पे प्रोटीन की मात्रा कम हो जाती है, इसलिए transudate का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है ना। तो अब हम लोग बात करते हैं बेस्ड ऑन प्रोटीन कंटेंट। पहले तो ये क्ला-, अ, डिफरेंशिएशन है, ठीक है ना। हमेशा याद रखना कि transudate और exudate का किस बेसिस पे डिवाइडेड है, ये बेस्ड ऑन प्रोटीन कंटेंट है। ये आपके ex-, प्रोफेशनल एग्जाम का बहुत ही क्लासिकल सवाल है और हमेशा पूछा जाता है, हमेशा। ये ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपके, आपके कॉलेज में पिछले दस साल में क्वेश्चन ना आया हो, हमेशा आया होगा, ठीक है ना। तो difference between, differentiate between transudate and exudate. चलो तो हम लोग बात करते हैं पहले तो transudate के बारे में, ठीक है ना। Transudate क्या होता है, तो, अ, edema फ्लूइड, हमने पहले बात की थी कि बेस्ड ऑन प्रोटीन कंटेंट है ना, ये चीज़ बेस्ड ऑन प्रोटीन कंटेंट है। तो transudate क्या होता है, ये edema फ्लूइड होता है, लो प्रोटीन कंटेंट है। यहाँ पे प्रोटीन कंटेंट जो होता है बहुत ही कम होता है। और जो exudate है, exudate में edema फ्लूइड जो होता है हाई प्रोटीन कंटेंट का होता है। ये हमेशा याद रखना, exudate मतलब बाहर की तरफ है, बाहर की तरफ ज़्यादा लोग होते हैं ना। जैसे एक चीज़ याद करो, ठीक है ना, अगर नहीं याद हो हमेशा ऐसे याद करो, ठीक है ना। जैसे कि घर के अंदर कम लोग होते हैं, बाहर लोग ज़्यादा होते हैं, ठीक है ना। तो एक्स मतलब बाहर, ठीक है ना, एक्स मतलब बाहर, एक्सटर्नल फैक्टर ऐसे नहीं होता, तो एक्स मतलब बाहर, तो हमेशा याद रहेगा कि हाँ वहाँ हाई प्रोटीन कंटेंट रहता है और यहाँ कम रहता है, ठीक है ना। तो हाई प्रोटीन कंटेंट ये याद करने का तरीका है आपका, इससे रिलेट विलेट नहीं करना है, ठीक है ना। तो ये इसमें क्या होता है, edema fluid with high protein content and inflammatory cell दोनों होते हैं। हाई प्रोटीन कंटेंट भी होगा और इन्फ्लेमेटरी सेल्स भी होंगे ना exudate में। अब बात करते हैं ट्रांसू सेकेंड डिफरेंस की ना। तो सेकेंड डिफरेंस देख लो कि यहाँ पे इंक्रीज हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर हो जाएगा और ऑन्कोटिक प्रेशर जो है डिक्रीज हो जाएगा। अब हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर क्यों इंक्रीज हुआ, क्योंकि देखो यहाँ पे नेफ्रोटिक सिंड्रोम या सिरोसिस के कारण से क्या हुआ कि प्रोटीन कंटेंट कम हो गया। अब प्रोटीन कंटेंट कम होने के कारण से ब्लड का वॉल्यूम जो है उतने वॉल्यूम में मतलब कि डाइल्यूशन हो गया, और डाइल्यूशन अगर कम हुआ तो हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर अपने आप बढ़ेगा, और अपने आप बढ़ा तो ऑन्कोटिक प्रेशर तो कम होगा ही ना, क्योंकि प्रोटीन तो लॉस हो रहा है, तो ऑन्कोटिक प्रेशर भी कम हो गया। अब इधर मैं इसकी बात करूं तो ये क्यों होता है? ये इसलिए होता है क्योंकि ये रिजल्ट होता है वैस्कुलर परमिएबिलिटी के इंक्रीज होने के बाद जो कैपिलरी और वेन्यूल्स के होते हैं, ठीक है ना। ये यहाँ क्या होता है कि वैस्कुलर परमिएबिलिटी कैपिलरीज की ये बढ़ जाती है, ये कैपिलरीज और वेन्यूल्स की वैस्कुलर परमिएबिलिटी बढ़ जाती है। अब तीसरे डिफरेंस की बात करते हैं कि पैसिव, ये देखो transudate जो होता है हमेशा पैसिव प्रोसेस होता है, ये एक्टिव प्रोसेस, एक्टिव प्रोसेस मतलब क्या है? एक्टिव प्रोसेस मतलब इन्फ्लेमेशन वाला प्रोसेस, ठीक है ना। Exudate हमेशा एक्टिव प्रोसेस होता है और transudate होता है वो पैसिव प्रोसेस होता है और ये नॉन इंफ्लेमेटरी होता है, ठीक है, नॉन इंफ्लेमेटरी इन ओरिजिन, ठीक है ना। नेक्स्ट डिफरेंस की बात करते हैं, इसमें क्या होता है, transudate मतलब लो प्रोटीन कंटेंट, तो ये अल्ट्रा फिल्ट्रेट, हमेशा याद रखना अल्ट्रा फिल्ट्रेट ऑफ प्लाज्मा इसको कहेंगे, क्या कहेंगे, अल्ट्रा फिल्ट्रेट ऑफ प्लाज्मा। और ये यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे जो इसका अल्ट्रा फिल्ट्रेट होता है ये टिपिकली जो है क्लियर होता है, पेल येलो होता है या with fluids with few cells, इसमें बहुत ही कम सेल्स देखने को मिलती हैं। ये क्लियर होता है, पेल येलो होता है और क्या होता है, फ्लूइड विथ फ्यू सेल। और इसमें क्या होता है, इसमें क्योंकि देखो हाई प्रोटीन कंटेंट है, हमेशा याद रखना ये हाई प्रोटीन कंटेंट है तो ये यूजली क्लाउडी होगा, येलो होगा और ब्लडी होगा, ठीक है ना। हाई प्रोटीन कंटेंट है, यहाँ पेल होना चाहिए, ठीक है ना, ये लॉजिकल सी चीज है यार। यहाँ लो प्रोटीन कंटेंट होगा तो क्लियर पेल येलो होगा, यहाँ हाई प्रोटीन कंटेंट होगा क्लाउडी होगा, येलो होगा, ब्लडी हो जाएगा। अब नेक्स्ट की डिफरेंस की बात करते हैं, यहाँ प्रोटीन कंटेंट 1.5 ग्राम पर डेसीलीटर से कम होता है, ठीक है ना। ये तो चीज मानते हो, ये तो लॉजिकल सी चीज है क्योंकि मैंने ऊपर ही बता दिया कि भाई प्रोटीन कंटेंट कम हो जाएगा तो 1.5 ग्राम पर डेसीलीटर से कम होना चाहिए और यहाँ पे ज्यादा होगा 1.5 ग्राम पर डेसीलीटर से, ठीक। नेक्स्ट डिफरेंस की बात करते हैं, स्पेसिफिक ग्रेविटी इसकी कम होगी। अब स्पेसिफिक ग्रेविटी भैया क्यों कम हुई, क्योंकि प्रोटीन ही कंटेंट कम है तो स्पेसिफिक ग्रेविटी जो है वो लॉजिकली कम होगी, ठीक है ना। अगर आपको ये, ये अगर वैल्यू ना याद रहे तो इसका ऐसे बना के लिखना, protein content is less in case of transudate while in exudate protein content is more, ठीक। और स्पेसिफिक ग्रेविटी इज कम, is less in case of transudate as compare to exudate, और एज कंपेयर टू exudate में वहां transudate का डाल देना, ठीक है ना। इस तरह से लिख के डालना अगर ये नहीं याद आ रहा है, नहीं तो अगर ये याद हो तो परफेक्ट है भाई। और यहाँ पे देखो स्पेसिफिक ग्रेविटी किससे कम होगी, 1.012, और यहाँ पे किससे ज्यादा होगी, 1.020 से, ठीक है ना। ये चीज याद रखना, 1.012 और 1.020, ठीक। नेक्स्ट की बात करते हैं, पीएच, पीएच इसका ज्यादा होगा हमेशा, ठीक है ना। पीएच 7.23 से ज्यादा होगा, यहाँ पे क्या होगा, पीएच 7.23 से कम होगा। यहाँ पे क्या होगा, glucose content is same as plasma. अब एक बात याद रखो, ट्रांस, ट्रांस का मतलब जानते समझ रहे हो, मतलब कि कोई चीज किसी के थ्रू पास हो गई, फ्रीली परमिएबल, तो ग्लूकोज कंटेंट हमेशा सेम ही होना चाहिए। और exudate में क्या होगा कि ग्लूकोज कंटेंट लो है, ठीक है ना, इस चीज को याद कर लो, ठीक।
नेक्स्ट की बात करते हैं एलडीएच की बात करते हैं। एलडीएच एलडीएच तुम लोग जानते हो कि लिवर एक एक लिवर प्रोटीन है। लिवर प्रोटीन है तो प्रोटीन है तो कम होगा transudate के कारण से, लॉजिकल सी सब बात। और यहाँ exudate है, इसमें हाई होगा। और ठीक है ना, नेक्स्ट एक एक तुम्हारा रेशियो होता है pleural fluid LDH upon serum LDH, इसका जो वैल्यू होता है ये कम होगा, ठीक है ना, ये कम होगा पॉइंट सिक्स से, इसका जो वैल्यू है ये पॉइंट सिक्स से ज़्यादा होगा, ठीक। नेक्स्ट चीज देख लो, no tendency to coagulate due to low fibrinogen. यहाँ पे कोगुलेशन की टेंडेंसी जो है कम हो जाएगी। अब क्यों कम होगी भाई, यहाँ पे कोगुलेशन की टेंडेंसी क्यों होगी? क्योंकि यहाँ पे फाइब्रिनोजन का कंटेंट ही कम है। फाइब्रिनोजन क्या है, एक बेसिकली एक प्रोटीन है, ठीक है। लॉजिकली सोचो कि अगर फाइब्रिनोजन ही कम होगा तो कोगुलेशन की जो टेंडेंसी है वो ही कम हो जाएगी। अब देखो तीसरी चीज, यहाँ देखते हैं कि जो कोगुलेशन होता है यहाँ पे हाई फाइब्रिनोजन कंटेंट के लिए ज्यादा होता है, ठीक। अब क्यों ज्यादा होगा? क्योंकि फाइब्रिनोजन कंटेंट ज्यादा है, लॉजिकल सी बात है, कोगुलेट भी जल्दी होगा। और इसका एग्जाम्पल क्या है, एनी इंफ्लेमेटरी कंडीशन, ठीक है ना। तो ये था तुम्हारा difference between transudate and exudate, ठीक है ना। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको बहुत ही अच्छे से तैयार करना अपने यूनिवर्सिटी एग्जाम्स के लिए, क्योंकि बहुत क्लासिकल सवाल है और बहुत आता है, ठीक है ना। और इसके नोट्स तुम्हें मिल जाएंगे मेरी साइट पे, साइट पे जाओगे नीचे डिस्क्रिप्शन में idiopathic guru dot blogspot dot com, उस पर मिल जाएगा सब, ठीक है ना। उस पर सर्च मारोगे नेविगेशन बार पे सारा कुछ मिल जाएगा तुम्हें, सारे के सारे नोट्स मिल जाएंगे। और कोई दिक्कत होगी या कुछ पूछना होगा तो कमेंट सेक्शन में पूछ ही सकते हो। चलो बाय।